Oh Oh my God! hello everyone welcome back to youtube channel वीडियो में हम बहुत करने वाले लिए वर्टिकल गार्डन की वर्टिकल गार्डन काफ़ी नए नए अधार कॉनक्सेट हैं गार्डिंग में अधिए क्या होता है कि हमें जो प्लांट्स रहते हैं उनको हम जो नहीं लगांकि या ग्राउट्स रूट आनले के लिए अथ्टीपल तो रह आधिए के लीए पांट्स आई आधिकल तो दुझ गा絆ए बहुत सारे उनको हमानी एंको कुछ अफाव्य ही इत эфф Mia सब्सक्राइब के लिए रहता है लो लाइट में चलते हैं हाई लाइट में भी चलते हैं बहुत ही एजी ली सस्टेनेबल होते हैं वर्टिकल गार्डन के लिए लाइज शोईंगो डाप्लांट्स लाइक गोटि फाइलो देंड्रों से जाइं पुट्धों से नियॉ पॉथ हैं बेबी प्लांट्स है इसके अलाबक ऊच्पन के तो मैं वर्राइटि सफ पूट ऑफ बहुत ही सुन्दर लगते हैं बहुत ही सुन्दर लगते हैं हमेशा ही प्लाइंट ये बहुत ही अच्छा लोको करते हैं सिंगल लगाते हैं बहुत ही संदर लगता हैें फर्न कुसे लोक Kerry से में काफी कॉंबिनेशन में अट्रेक्टिव कलर से मिलता है आप कई तरीके से आप इसको क्रीट कर सकते हैं अच्छा लुक देने के लिए मौर्निंग ग्लोरी जिसको हम पराजिता भी बोलते हैं यह काफी शुप प्लांट है इसके अलाब यह काफी ब्यूडफुल लगता है एक वाल को अच्छा क्लियर एंड माइफेवर्ट इस वंडर्जू जो बहुत ही इसली होता है मेरे जगर जगर वंडर्जू लगा हुआ ह कोलियस लगा हुआ है यह काफी इजी होते हैं बहुत ही इसली लग जाते हैं बहुत अच्छा लोग देते हैं आप किस तरीके से आप इसको चूज कर सकते हैं आप देख लिजिए कोई भी डिजाइन में अच्छा ही लगेगा थाइंक्यों को वार्टिकल गर्डन इसली आप अपने गार्डन में एक लोग क्रियेट कर सकते हैं यह काफी कम स्पेस लेते हैं आपके गार्डन में बहुत ही कम स्पेस में बहुत ही अच्छा लोग तैयार हो जाता है यह आप डियाइवाई भी कर सकते हैं प्लस आप इनका एक स्ट्रेक्टर जो मार्केट में मिलता है वो भी आप पर्चेस कर सकते हैं और उसका सैट अप अपने गार्डन में कर सकते हैं और एक ब्यूटिफुल सा लुक क्रियेट कर सकते हैं डियाई भाई भी एजी है और मार्केट प्रोड़क्ट भी काफी एजी है तो गो फॉर इट